Hello everyone, knowledge of science में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है, हम रोगों के बारे में नॉलेज ऑफ साइंस में अभी डिस्कशन कर रहे हैं। तो हमने ऑलरेडी एप्पल के दो रोगों के बारे में बात कर चुके हैं और बहुत सारे रोगों के बारे में हमने बात की है। Video आपको नॉलेज ऑफ साइंस जो अपना चैनल है वहाँ पर मिल जाएगा। आज का जो लेक्चर है वो एप्पल का Fire Blight है, उसके बारे में है। आज हम एप्पल के Fire Blight के बारे में जानेंगे। जैसा कि हमने बात की कि हम बात करेंगे एप्पल के रोग के बारे में, जिसका नाम है Fire Blight. ये रोग बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, जिसका नाम है Erwinia amylovora. Fire blight जो एप्पल का है ये बहुत ही खतरनाक रोग है, बैक्टीरियल डिजीज है और ऑलमोस्ट सभी एप्पल ग्रोइंग एरियाज में ये अटैक करता है। इसका जो रोग है सभी एप्पल के जो उगाने वाले स्थान है वहाँ पर देखा जाता है। इसके इतिहास की बात करें दोस्तों, हम समझते हैं कि इतिहास बनता कैसे है। सपोज करो कि जो कोरोना वायरस है चाइना से शुरू हुआ, तो पहले वैज्ञानिकों को पता नहीं था ये क्या है, तो वैज्ञानिकों ने स्टडी की तो पाया ये वायरस है। वायरस की स्टडी की तो वैज्ञानिकों ने पाया कि ये ऐसा वायरस है जिसके ऊपर क्राउन जो ताज होता है, ताज के जैसे संरचनाएं हैं। तो क्या बोला, कहा कि कोरोना वायरस इससे पहले आ चुका था, तो इसको क्या बोले, नोवल कोरोना वायरस। तो ये एक इतिहास बना। उसके बाद क्या, उसको डब्ल्यू एच ओ ने कहा कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस 2019। इस प्रकार से कुछ कुछ इतिहास बनता है। तो Fire Blight के केस में भी कुछ ऐसा ही हुआ। सबसे पहले ये 1780 में हडसन वैली न्यूयॉर्क में देखा गया, रिपोर्ट किया गया, और इसका नाम Fire Blight क्यों पड़ा? Fire Blight नाम इसका 1817 ईस्वी में पड़ा। और इसका पड़ने का कारण यह था, जैसे मान लो ये पत्तियां हैं और पत्तियों के नीचे ये आग जला दी जाए तो आग जलाने के वजह से पत्तियां झुलस जाती हैं। तो वैज्ञानिकों ने देखा अच्छा कुछ इसमें झुलसा टाइप का दिख रहा है, तो वैज्ञानिकों ने कहा कि अच्छा इसको Fire Blight नाम दिया जाए, तो इसको नाम दिया गया Fire Blight. टीजे बुल नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने 1882 ईस्वी में सबसे पहले बताया कि ये जो Fire Blight रोग है ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। तो इस प्रकार ये टीजे बुल ने बताया कि ये अभी तक का सबसे पहला बैक्टीरियल डिजीज जो कि पौधों में लगता है वो बना। इस प्रकार से इतिहास इसका बना। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो पत्तियां हैं सब झुलसी झुलसी दिखाई दे रही हैं, इसी वजह से इसको Fire Blight नाम दिया गया। इस रोग के अगर लक्षणों की बात करें तो ये ग्राउंड के ऊपर पाए जाने वाले लगभग सभी भागों को अफेक्ट करता है, जैसे ब्लॉजम्स, ब्लॉजम्स के अलावा सूट, ब्रांचेज, फ्रूट्स, इन सभी को अफेक्ट करता है। इसके लक्षण आपको ब्लॉजम ब्लाइट के रूप में, यानी जो ये है इसके ऊपर ब्लाइट के रूप में देखने को मिलेंगे। सूट ब्लाइट, ये जो कल्ले हैं कल्लों के ऊपर ब्लाइट के रूप में, झुलसा के रूप में देखने को मिलेगा। रूट स्टॉक, इसका ये जो जड़ वाला एरिया है रूट स्टॉक, इस पे भी इसके झुलसे के जो आपको Symptom देखने को मिलेंगे। कैंकर ब्लाइट, कैंकर ब्लाइट क्या होता है कि इसके जो ये तना है या फिर ये वाला जो तना है, यहाँ पर क्या है, हल्की उभरी उभरी संरचनाएं देखने को मिलेगी, दानेदार संरचनाएं, उसको बोलते हैं कैंकर ब्लाइट। पत्तियों में क्या होगा, मिड रिब, जैसे मान लो ये एक पत्ती है तो पत्ती का ये जो बीच वाला एरिया है इसको बोलते हैं मिड रिब। मिड रिब के साथ ये जो मार्जिन, ये किनारे हैं, ये सभी नेक्रोटिक हो जाते हैं। नेक्रोटिक का मतलब ये सब मर जाते हैं। ये जितना मिड रिब इसका है और ये जो मार्जिन्स हैं ये सभी डेड हो जाते हैं और इनका कलर ब्राउन से ब्लैक हो जाता है, यानी भूरे से काले रंग में ये परिवर्तित हो जाते हैं। और जो इन्फेक्टेड लीव्स हैं वो कर्ली श्रिवल्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं और हैंग डाउनवर्ड, यानी ये नीचे की तरफ आपको लटकी दिखाई देंगी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्या नीचे की ओर लटकी हुई दिखाई दे रही हैं। जो ऊपर की टहनियाँ हैं ये क्या है, या वाटर स्पाउट्स जो हैं वो टिप से डाउनवर्ड की तरफ क्या इसमें आपको विल्टिंग देखने को मिलेगी। जैसे ये पत्ती है तो यहाँ से टर्मिनल से, यानी इस छोर से नीचे की ओर आपको इसमें विल्टिंग देखने को मिलेगी। जो फल प्रभावित होता है वो छोटा रह जाता है संरचना में और इसके ऊपर वाटर सोक्ड धब्बे बनते हैं जिसका कलर भूरे से काले रंग का होता है और ये फल कई महीने तक इस पे लटके रहते हैं। इसके अलावा मिल्की ब्राउन कलर का आपको ऊज देखने को मिलेगा। ऊज क्या होता है, बैक्टीरियल, बैक्टीरिया की जो कॉलोनी है वो मिल्की और ब्राउन कलर की होती है, उसी को क्या बोलते हैं, ऊज। ये भी आपको इन्फेक्टेड जो पार्ट्स हैं वहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर बात हम करेंगे इसकी Etiology की, तो Etiology में जो Erwinia amylovora बैक्टीरिया है इसकी कॉलोनी अम्बोनेट, अम्बोनेट मतलब कुछ इस प्रकार की साइड में जो स्ट्रक्चर्स निकली है उसको बोलते हैं अम्बोनेट।
Umbonate undulated to choroidal margins, यानी जो बैक्टीरिया की कॉलोनी है, मान लो ये बैक्टीरिया की कॉलोनी है तो क्या होगा, ये अनडुलेटेड मतलब कि इस प्रकार की होंगी, ऊंची नीची ऊबड़ खाबड़। कोराइडल मतलब कोरल शेप, कोरल जिस प्रकार के ऊबड़ खाबड़ होते हैं उस प्रकार के मार्जिन्स आपको देखने को मिलेंगे इसकी कॉलोनी में देखने को। इसके अलावा ये जो बैक्टीरिया है ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, रॉड शेप। रॉड शेप का मतलब ये लंबा लंबा रॉड के जैसा होता है, सिंगल या चैन में पाया जाता है ये बैक्टीरिया। और ये जो है फैकल्टेटिव एनएरोबिक बैक्टीरिया होता है, मतलब ये जो बैक्टीरिया है इरविनिया इमाइलोवेरा ये एरोबिक है। एरोबिक बैक्टीरिया वो बैक्टीरिया होते हैं जो अपने रेस्पिरेशन के लिए एयर या ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, और ये फैकल्टेटिव एनएरोबिक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, फैकल्टेटिव एनएरोबिक का मतलब ये एरोबिक है, मगर अगर इसको ज़रूरत पड़े तो ये एन और एरोबिक कंडीशन में भी सर्वाइव कर सकता है। नन इंडो स्पोर फार्मर होता है। नन इंडो स्पोर फार्मर, जो इंडो स्पोर फार्मर बैक्टीरिया वो बैक्टीरिया होते हैं जो अपने ऊपर कठोर संरचना बना लेते हैं जिससे वो लंबे समय तक सर्वाइव कर सकें। तो उसमें जो इरविनिया इमाइलोवेरा बैक्टीरिया है उसमें इंडोस्पोर नहीं बनते हैं, यानी ये बहुत ज़्यादा समय तक सर्वाइव करने के लिए इसमें इंडोस्पोर नहीं बनते हैं। और ये बैक्टीरिया चलता कैसा है, मोटिलिटी इसमें कैसी होती है, पेरीट्राइकस फ्लैजिला के द्वारा। दोस्तों फ्लैजिला, फ्लैजिलेशन के हिसाब से ये कई प्रकार का बांटा जाता है, एट्राइकस, मोनोट्राइकस, पेरीट्राइकस। तो पेरीट्राइकस बैक्टीरिया वो होता है जिसके चारों तरफ फ्लैजिला पाए जाएंगे। जैसे यहाँ पर ये देख सकते हो, इसके इधर और इधर और इधर और इधर भी, यानी इसके चारों तरफ फ्लैजिला पाए जाते हैं, तो इसको पेरीट्राइकस फ्लैजिलेटेड बैक्टीरिया बोलते हैं और ये इसी के द्वारा चलता है। इंडोस्पोर कैसे फार्म होता है यहाँ पर आप देख सकते हो, हमने इसका जो स्लाइड दे दिया है। इसकी Disease Cycle की बात करें तो इरविनिया इमाइलोवेरा जो है वो डिजीज्ड ब्रांच, जो सेब की शाखाएं हैं उस शाखा में ये कैंकर यानी जो उभार के रूप में खुरदुरी संरचना है उसमें पाई जाती है। उसको क्या बोलते हैं, hand hold over, hold over cankers. तो वहाँ पर ये ओवर विंटर करता है। जैसे ही इसको वार्म टेम्परेचर मिलता है बैक्टीरिया एक्टिव होता है। कहाँ से, जो होल्ड ओवर कैंकर हैं वहाँ से, और ये प्लांट सरफेस पे होल्ड ओवर यानी ब्रांचेज पे होता है। यहाँ से बैक्टीरिया क्या है, बैक्टीरियल कॉलोनी बनाएगा जिसको हम ऊज भी बोलते हैं, और कीड़े जैसे मधुमक्खी, मधुमक्खी बैक्टीरिया को यहाँ से यानी जो कैंकर है ब्रांच पे वहाँ से फ्लोरल पार्ट्स पे इसको ले जाएगा और वहाँ पर इन्फेक्शन करेगा, यानी फ्लोरल पार्ट्स पे सबसे पहले इन्फेक्शन शुरू होगा। फिर जो चिड़िया हैं, रेन है या फिर हवा है, और जो हम एग्रीकल्चरल टूल्स यूज करते हैं उसके द्वारा भी जो इसका बैक्टीरिया है वो इन्फेक्टेड प्लांट से हेल्दी प्लांट पे पहुंचता है। जो प्राइमरी इन्फेक्शन है वो आपको देखने को मिलेगा फ्लावर के स्टिग्मा में, और फिर उसके बाद ये क्या है, पूरे ब्लाजम्स पे यानी जो फूल का गुच्छा होता है उसको पूरे गुच्छे को ये इन्फेक्ट कर देता है। उसके बाद इसका बैक्टीरिया जो है, ये जो हमारे बग्स हैं और साइला, ये कीड़े होते हैं, कीड़े जो हमारा सेब का पौधा है उस पे घाव बना देता है, वुंड्स बना देता है। उस वुंड्स के द्वारा बैक्टीरिया इंटर करता है, या जो स्टोमेटा होता है पत्तियों के निचले सतह और ऊपरी, ज़्यादातर निचले सतह और कभी-कभी ऊपरी सतह पे जो स्टोमेटा होते हैं जिससे पौधा सांस लेता है, वहाँ से भी इसका बैक्टीरिया इंटर करता है। ब्लाजम्स, सूट और रूट स्टॉक फ्रूट्स ब्लाइट, ये सभी प्रकार का काज करता है। यानी जो हमने पहले देखा था सिम्टम्स में, blossoms blight, shoot blight, root stalk blight, fruit blight, ये सभी प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे इस बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के वजह से। चाहे प्राइमरी इन्फेक्शन हो या सेकेंडरी इन्फेक्शन हो, दोनों कैंकर बनाते हैं। कैंकर यानी जो उभार वाली संरचना है पौधे के ऊपर, खुरदुरी संरचना है, वो बनाते हैं। और इसका अटैक यंग जो फोलिएज है उस पर ज़्यादा होता है अगर हम अपने आर्चर्ड में नाइट्रोजन की मात्रा को ज़्यादा यूज करेंगे, यानी यूरिया अगर हम ज़्यादा यूज करते हैं तो यंग फोलिएज पे इसका अटैक ज़्यादा देखने को मिलेगा। रूट्स पे भी कई बार कैंकर्स बनते हैं, और ये कब होता है, जब वाटर स्टेटस यानी ज़्यादा पानी भरा रहता है या पुअर वाटर ड्रेनेज, पानी भराव की समस्या होती है, तो इसके कैंकर जो है हमको जड़ पे भी देखने को मिलेंगे। और ये जो कैंकर ग्रोथ है ना, ये मिड समर में तेज होती है और लेट मतलब ये जो जब समर खत-, ख़त्म होने वाला होता है तब इसका जो कैंकर ग्रोथ है वो हल्का कम हो जाता है।
जो वेट वेदर कंडीशन है, ऊज एक्जुडेट्स होता है, यानी जो बैक्टीरियल कॉलोनी है उसका जो पीला पीला पदार्थ है वो लेंटिसेल्स और क्रैक्स के द्वारा बाहर निकलता है वेट वेदर कंडीशन में। तो ये रहा इसके Disease Cycle के बारे में। अब हम बताते हैं आपको, जैसे यहाँ पर ये कैंकर है और कैंकर में ये क्या है, बैक्टीरिया पड़ा है, ओवर विंटर कर रहा है। ये हनी बी मधुमक्खी क्या करेगा, इस बैक्टीरिया को यहाँ क्या फ्लोरल पार्ट्स पे ले जाएगा और फ्लोरल पार्ट्स पे पूरे ब्लाजम पे ये क्या है, ब्लाइट करेगा। और ये पूरे ब्लाजम्स पे ब्लाइट करने के बाद ये क्या करता है, फिर ये जो सूट है, स्टेम है, वहाँ पर इसका इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। इसका जो प्राइमरी इन्फेक्शन है वो आपको फ्लोरल पार्ट्स पे देखने को मिलता है और जो सेकेंडरी इन्फेक्शन है, यानी जो हमारे फूल हैं, फूल में जो बैक्टीरिया फॉर्म होते हैं, वो बैक्टीरिया जो हमारे तने को इन्फेक्ट करते हैं वो सेकेंडरी इन्फेक्शन कहलाता है। तो यहाँ पर इसमें जो बैक्टीरिया बना उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी इनाकुलम, और यहाँ पर जो बैक्टीरिया बना इसको बोलते हैं प्राइमरी इनाकुलम। और इस बैक्टीरिया के द्वारा ये जो यहाँ पर इन्फेक्-, इन्फेक्शन होगा इसको बोलेंगे प्राइमरी इन्फेक्शन, और यहाँ पर जो बैक्टीरिया बनेगा उसके द्वारा जो यहाँ पर इन्फेक्शन होगा या फिर ये जो कैंकर यहाँ पर बनेगा इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी इन्फेक्शन। और सेकेंडरी इन्फेक्शन के बाद ये यहाँ पर कैंकर बनाएगा और कैंकर में ये फिर होल्ड ओवर हो जाएगा और इसको बोलेंगे होल्ड ओवर कैंकर। तो ये रहा पूरा Fire Blight Apple के बारे में। उम्मीद है आपको ये जो रोग है वो पसंद आया होगा। इसमें कुछ स्लाइड हैं, पहले जो हमने दिखाए थे वो छोटे-छोटे इमेज थे, अब हम आपको थोड़ा बड़े-बड़े इमेज दिखाते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से दिखे। ये एक, अ, पेपर की कटिंग है उस समय जब इसका प्रिवेंट खोज लिया गया था। यहाँ पर ये देख सकते हो आप जो, अ, फोलिएज इन्फेक्शन है, ये देखो पूरा ब्लाइटेड कंडीशन दिख रही है। ये नीचे देखो आपको नीचे की तरफ डाउनवर्ड जो पत्तियां हैं वो देखने को मिल रही हैं। यहाँ पर देखो ये तना जो है यहाँ पर इसको बैक्टीरिया के वूज आपको देखने को मिल सकते हैं आसानी से। और यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो। इन सब में क्या होता है, बैक्टीरिया फिक्स हो जाता है। यहाँ पर आपको ये जो ब्लॉसम्स है यहाँ पर फ्रूट पे इस प्रकार के झुलसे वाले इन्फेक्शन देखने को मिलेगा। और जो हमारा यंग सूट्स है वहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का Symptom देखने को मिलेगा। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। Thank you, thank you very much.